हेलो फ्रेंड्स, आज मैं kamal kakdi की एक और नई रेसिपी लाई हूँ। इसे बनाना बेहद आसान है और स्वाद इसका लाजवाब है। इसे आप डिनर में, लंच में या इसे आप स्नैक्स की तरह भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इस बेहद आसान रेसिपी को बनाने का तरीका देख लेते हैं। Hello everyone, welcome to kitchen lovers TV. Kitchen lovers TV channel में आप सबका हार्दिक स्वागत है। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम kamal kakdi लिया है। kamal kakdi में मट्टी बहुत भरी हुई रहती है। अगर ये दोनों साइड्स बंद रहते हैं ना, तो इसमें मट्टी बिल्कुल नहीं रहती है। तो चलिए हम kamal kakdi को छील लेते हैं। यहाँ पे मैं इसे चाकू से छील रही हूँ। आप चाहो तो इसे पीलर से भी पील कर सकते हैं। और ये देखिए, इस तरह से हमने इसे पील कर लिया है। अब इसे हम दो-दो इंच के पीसेस में काटेंगे, क्योंकि इस रेसिपी में हमें दो-दो इंच के पीसेस चाहिए। तो इस तरह से हमने दो-दो इंचेस के इसमें पीसेस कर दिए हैं। और आप देख सकते हैं, अगर दोनों साइड्स बंद रहते हैं तो इसमें मट्टी बिल्कुल नहीं रहती है। तो इसे हमने 3-4 पानी से धो लिया है। अब इसे हम कुकर में बॉईल करेंगे। kamal kakdi को हम 4 से 5 सीटी लगाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा 5 सीटी लग गया है। गैस को हमने बंद कर दिया है। जब तक कुकर ठंडा होता है, आइए हम इसका मसाला तैयार करते हैं। 10-12 लहसुन की कली डाली है, 4 हरी मिर्ची है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और इस रेसिपी में थोड़ा हरा मसाला ज़्यादा लगता है। 1.5 चम्मच हम इसमें नारियल का बुरादा डाल रहे हैं। अगर आपके पास फ्रेश नारियल है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। 1 चम्मच खसखस और 1 चम्मच सफ़ेद तिल है और थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देंगे। इस मसाले को हमें दरदरा रखना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं करना है। तो ये देखिए, इस मसाले को हमें दरदरा ही रखा हुआ है। मसाले को हम बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपको मसाला पीसने में तकलीफ़ होती है तो आप पानी की जगह एक टमाटर डाल दीजिए। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल के इस सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। तो ये देखिए, इन सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी ड्राई ही है। इसे हमें ड्राई ही रखना है। कुकर ठंडा हो गया है, आइए हम कुकर को खोल लेते हैं। इसे हम चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये kamal kakdi एकदम परफेक्ट पक गई है।
अब इसे हमने प्लेट में ट्रांसफ़र किया। इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद इसमें हम बीच में इस तरह से चीरा डालेंगे। kamal kakdi को बॉईल करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि इसमें जो भी मट्टी होगी वो सब निकल जाएगी। तो ये देखिए, इसमें बिल्कुल मट्टी नहीं है और इन सारी kamal kakdi के पीसेस में हमने इस तरह से चीरा डाल दिया है। अब इसमें हम ये मसाला भर देंगे। मसाला भरने के बाद इसे हम बंद कर देंगे और इसे हल्का सा हमें दबा देना है। तो बस इस तरह से हमने थोड़ा सा दबा दिया है, एक्स्ट्रा मसाले को हमने निकाल दिया है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ अब बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाली नए वीडियोस की सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये देखिए, इस तरह से हमने एक्स्ट्रा मसाले को निकाल देना है और इसी तरह से हमने सारे kamal kakdi में मसाला भर दिया है। आइए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो फ्राई पैन में हमने एक करछी ऑयल डाला है और इस मसाले को हम भून लेते हैं। तो गैस को हमने लो फ्लेम पे ही कर दिया है। इस मसाले को हमें एक से दो मिनट तक लगातार इसी तरह से चलाते रहना है और इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो ये देखिए, ये दो मिनट हो गया, इसे हमने भून लिया है। kamal kakdi के पीसेस को हम इस मसाले के ऊपर रख देंगे। इसमें हमें पानी नहीं डालना है, ये एकदम ड्राइड रेसिपी है। तो इसके ऊपर हम kamal kakdi को रख देंगे। kamal kakdi वैसे ही बॉईल की हुई है, बस इसे हमें मसाले से कोट करना है। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ढक के रखेंगे धीमी आंच पे। तो ये हमारा तीन मिनट हो गया है। आइए इसे हम खोलते हैं और इसे हम पलट देंगे। और ये देखिए, ये मसाले पे ही पक गई है। तो इसी तरह से हमने सारी kamal kakdi को पलट देंगे और इसे हम दो मिनट और दूसरी तरफ से पकने के लिए रख देंगे। गैस को हमने धीमी आंच पे ही रखा हुआ है और ये दो मिनट के बाद इसे हम खोलते हैं। ये कितना बढ़िया मसाले में पक गई है बिना पानी के। और आप देख सकते हैं ये एकदम परफेक्ट बनी हुई है। गैस को हमने बंद कर दिया है। इसे आप गर्मा-गर्म रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।